हाय फ्रेंड्स, आप सभी को मैं नमस्कार, आप सभी का retail smart investor YouTube channel पर स्वागत है। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम लोग टीसीएस के क्वार्टर वन के नतीजों की चर्चा करने जा रहे हैं। टीसीएस ने अपने क्वार्टर वन के नतीजे जारी कर दिए हैं और इसके नतीजे एक्सचेंज बंद होने के बाद आए हैं, तो इसके रिजल्ट पर प्रतिक्रिया मार्केट में कल हम लोगों को देखने को मिलेगा। तो इसके रिजल्ट कैसे आए हैं उसको हम लोग एनालाइज कर लेते हैं। तो स्क्रीन पर दोस्तों हम लोगों ने बीएसई के वेबसाइट से रिजल्ट को डाउनलोड कर लिया है। स्क्रीन पर दोस्तों हम लोग टीसीएस के क्वार्टर वन के नतीजे डाउनलोड करके देख रहे हैं। यहाँ पर लेफ्ट साइड में थ्री मंथ एंडेड पीरियड के रिजल्ट देखने को मिल रहे हैं और राइट साइड में ईयर एंडेड रिजल्ट देखने को मिल रहे हैं। ये सारे आंकड़े करोड़ में देखने को मिल रहे हैं। तो सबसे पहले हम लोग इसके टोटल इनकम को मिला लेते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर। तो मार्च क्वार्टर में इनका जो टोटल इनकम देखने को मिल रहा है वो तकरीबन चवालीस हज़ार छः सौ छत्तीस करोड़ देखने को मिल रहा है, जो कि जून क्वार्टर में ये बढ़ करके छियालीस हज़ार एक सौ बत्तीस करोड़ हो गया। तो इनके क्वार्टर ऑन क्वार्टर रेवेन्यू में हम लोगों को पॉजिटिव ग्रोथ देखने को मिल रहा है। वहीं पर अगर इनके ईयर ऑन ईयर रेवेन्यू को देखें तो लास्ट ईयर जून क्वार्टर में इनके रेवेन्यू 38,920 करोड़ देखने को मिल रहे थे। तो इनके ईयर ऑन ईयर रेवेन्यू में काफ़ी तगड़ा जंप देखने को मिल रहा है। ये जंप है दोस्तों तकरीबन 18% का शानदार जंप है। जैसा कि दोस्तों हम लोगों ने एस्टिमेटेड रेवेन्यू में ये चर्चा किया था कि आईटी कंपनियां जो गाइडेंस दी है वो डबल डिजिट में ग्रोथ की गाइडेंस दी है, तो यहाँ पर उनके गाइडेंस मीट करते हुए हम लोग देख पा रहे हैं। यहाँ पर डबल डिजिट में इनके रेवेन्यू में ग्रोथ देखने को मिल रहा है ईयर ऑन ईयर बेसिस में। तो ये काफ़ी अच्छी बात है दोस्तों। अब हम लोग इसके एक्सपेंसेस को भी मिला लेते हैं कि इनके एक्सपेंसेस घटे हैं या बढ़े हैं, क्योंकि सारी आईटी कंपनियां फ्रेश रिक्रूटमेंट की है आईटी प्रोफेशनलों की, क्योंकि इनके बिजनेस काफ़ी बढ़ने वाले थे, इनके ऑर्डर बुक तगड़े थे। तो यहाँ पर क्वार्टर ऑन क्वार्टर इनके एक्सपेंसेस हम लोग देख रहे हैं दोस्तों कि ये बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। वहीं पर ईयर ऑन ईयर भी इनके एक्सपेंसेस जो है हम लोग बढ़ता हुआ देख रहे हैं। लेकिन ये बहुत बड़ी बात नहीं है दोस्तों, जब बिजनेस इनके पास है और इनके रेवेन्यू के ट्रेंड जो है पॉजिटिव डायरेक्शन में चल रहे हैं तो एक्सपेंसेस भी उसी हिसाब से बढ़ते हुए हम लोग देख पा रहे हैं। अब हम लोग बात करते हैं दोस्तों कि इनके पूरे पीरियड में इनके नेट प्रॉफिट बढ़ रहे हैं या नहीं, उसको भी चेक कर लेना काफ़ी ज़रूरी होता है। तो प्रॉफिट फॉर द पीरियड यहाँ पर हम लोग देखें दोस्तों, तो यहाँ पर हम लोग क्या पा रहे हैं कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर इनके जो नेट प्रॉफिट है उसमें हल्का डिग्रोथ देखने को मिल रहा है, लेकिन ये नॉमिनल डिग्रोथ है। लेकिन वहीं पर अगर ईयर ऑन ईयर इनके नेट प्रॉफिट की बात करें तो यहाँ पर काफ़ी तगड़ा जंप देखने को मिल रहा है और ये जंप है दोस्तों तकरीबन 28% का। तो हम लोग ये कह सकते हैं कि टीसीएस के जो ईयर ऑन ईयर रिजल्ट रहे हैं वो काफ़ी शानदार देखने को मिल रहे हैं और क्वार्टर ऑन क्वार्टर थोड़ा रिजल्ट इनके म्यूटेड देखने को मिल रहे हैं। ऐसा हम लोगों ने एक दो दिन पहले जो वीडियो अपलोड किया था उसमें हम लोगों ने चर्चा की थी कि IT कंपनियों के जो क्वार्टर वन के जो रेवेन्यू और नेट प्रॉफिट रहते हैं वो थोड़ा म्यूटेड देखने को मिलते हैं। लेकिन यहाँ पर हम लोग ये देख पा रहे हैं कि ईयर ऑन ईयर बेसिस पर टीसीएस ने काफ़ी शानदार सेट ऑफ नंबर्स प्रस्तुत किया है हम निवेशकों के सामने। और ईयर ऑन ईयर बेसिस के जो ग्रोथ होते हैं दोस्तों वही प्राइस को गाइड करते हैं कि आने वाले समय में टीसीएस के शेयर भाव बढ़ेंगे या घटेंगे, ये इसी से गाइडेड होंगे। क्योंकि अभी एफ वाई ट्वेंटी टू के ये फर्स्ट क्वार्टर के रिजल्ट हैं तो हम लोग ये बोल सकते हैं कि इनके रिजल्ट काफ़ी शानदार देखने को मिले हैं। अब ईपीएस की बात कर लेते हैं कि ईपीएस इनके कितने बढ़े, तो यहाँ पर क्वार्टर ऑन क्वार्टर ईपीएस में हल्का डिग्रोथ देखने को मिला है, जिस प्रकार से अभी हम लोगों ने देखा था कि नेट प्रॉफिट में डिग्रोथ देखने को मिला था, लेकिन ईयर ऑन ईयर इनके ईपीएस काफ़ी हाई ग्रोथ से हम लोग बढ़ते हुए देख रहे हैं। ये तकरीबन 28% के आसपास ये बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है। तो इनके रिजल्ट हैं दोस्तों वो काफ़ी अच्छे देखने को मिल रहे हैं। इसके साथ ही टीसीएस ने सेवन रुपीज़ का Dividend भी घोषित किया है। तो टीसीएस का फेस वैल्यू दोस्तों वन रुपीज़ है, तो इस हिसाब से इसने सेवन हंड्रेड परसेंट का Dividend भी डिक्लेयर किया है अपने निवेशकों के लिए। तो दोस्तों मेरे हिसाब से टीसीएस के रिजल्ट जो हैं काफ़ी शानदार देखने को मिल रहे हैं। बाकी टीसीएस के शेयर भाव किस प्रकार से प्रतिक्रिया देंगे कल मार्केट खुलने के बाद वो तो हम लोग कल ही देख पाएंगे, लेकिन इन लॉन्ग टर्म में अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पर भी टीसीएस में निवेश की राय बनती है। अब हम लोग आते हैं सीधे दोस्तों चार्ट पर। स्क्रीन पर दोस्तों हम लोग टीसीएस के मंथली चार्ट को देख रहे हैं और ये टेक्निकल चार्ट है, और इस चार्ट के हिसाब से हम लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं कि इसमें हल्का सा गिरावट देखने को मिल रहा है ऊपरी स्तरों से, लेकिन जिस प्रकार के दोस्तों रिजल्ट आए हैं उसके आधार पर हम लोग बोल सकते हैं कि आने वाले दिनों में टीसीएस में हम लोग रैली होता हुआ देख पाएंगे। हालांकि रिजल्ट के पहले ही ये काफ़ी रैली दे चुका है, दिखा चुका है। अगर हम लोग इसके डेली चार्ट पर देखें तो यहाँ से हम लोग देख रहे हैं तकरीबन 3000 के स्तर से ये स्टॉक जो है रैली करके 3400 का लेवल छुआ था, उसके बाद इसमें हम लोग करेक्शन देख रहे हैं। तो मार्केट कल जो भी प्रतिक्रिया दे, इसके स्टॉक बढ़े या घटे, लेकिन अगर हम लोग लॉन्ग टर्म में बात करें तो ये स्टॉक इन स्तरों से हम लोगों को काफ़ी ऊपर जाता हुआ देखने को मिलेगा। चूँकि इसके रेवेन्यू 18% से हम लोगों ने बढ़ते हुए देखे हैं, वहीं पर प्रॉफिट इनके 28% से हम लोग बढ़ते हुए देखें। ये तो काफ़ी अच्छा सेट ऑफ नंबर्स है, ये हम लोग ऐसा बोल सकते हैं। तो उम्मीद है दोस्तों आपको ये ANALYSIS अच्छा लगा होगा और आपकी भी राय टीसीएस के रिजल्ट पर कुछ है तो आप मेरे कमेंट बॉक्स में जाके ज़रूर लिखें। और आप मेरे नेक्स्ट वीडियो का इंतजार करेंगे दोस्तों, तब तक के लिए आप सभी को नमस्कार।